बहुत बहुत शुक्रिया Raipur, thank you so much. बातचीत के सिलसिले को शुरू करने के लिए आपके साथ आपके बीच में मैं हाजिर हूं। थोड़ी सी परेशानियों के बीच में भी आप सारे लोग यहाँ पे मौजूद हैं। मैं सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। वो लोग जो सवाल पूछने आए हैं, जिनके मन में सवाल है, जिनके दिमाग में यह है कि सरकार और सरकार के दांव पेंच और सरकार बनने का कौन सा यहाँ पे उपक्रम है, किसकी बाजी किसकी हार, तो वो तमाम सारे सवालों की बात करेंगे। दो करोड़ से ज्यादा मतदाता हैं, नब्बे सीट हैं और इन समीकरणों के बीच में मैं पूरा लगभग समेट चुका हूं छत्तीसगढ़। ये तो नहीं कह सकता कि मैं पूरा छत्तीसगढ़ घूम आया, लेकिन हां इस बार जिस तरह से मैं लेट आया था, लेकिन मैंने कोशिश करी है कि लोगों से मिलने के लिए और लोगों से पहुंचने की। तो बातचीत का सिलसिला शुरू करूंगा। जी, क्या होना है इस बार?
इस बार तो काफ़ी मज़ेदार रहेगा।
ये बात सच है कि जब मैं दिल्ली से चला तो मुझे लगा था कि चुनाव बहुत आसान है, लेकिन कभी भी चुनाव आसान नहीं होता। हर चुनाव बहुत कठिन होता है। और ये इस बार, हाँ जी, हाँ जी,
Congress पार्टी जिंदाबाद है, Congress पार्टी जिंदाबाद।
हाँ जी, आ! देखिए एक सपोर्टर आया, कहना है Congress पार्टी जिंदाबाद है। जी,
Congress पार्टी के ऊपर हर हर महादेव भी है। अभी 508 का आंकड़ा आ चुका है bhupesh baghel जी का।
आ! किसी ने कहा, किसी ने क्या कहा, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि इन्होंने महादेव को भी नहीं छोड़ा। और वो जो पाँच सौ आठ करोड़ आप बता रहे हैं, ये इल्जाम लगा कि ये जो पाँच सौ आठ करोड़ हैं ये सट्टेबाजी के हैं। बहरहाल चुनाव, जी जी, हाँ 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 जी, हाँ,
मायने रखता है ना, वो पैसे कहाँ गए वो भी तो मायने रखता है ना।
वो पैसे कहाँ गए, यही तो खेल है। हाँ, कहाँ दिखाई दे रहे हैं तुम्हें पाँच सौ आठ? अच्छा अच्छा, बहरहाल मैं मेहमानों से तारुफ करा देता हूं, एक एक टुकड़ा उधर से। जी नमस्ते, मैं आपके पास आता हूं। हाँ भैया कैसे हो? आ, जिसमें खाना है उसी में वोट देना है। बहरहाल सबने अपने अपने इशारे किए हैं, सबके अपने अपनी बातें हैं। मैं लोगों तक मुखातिब होऊंगा, वहां तक पहुंचूंगा, कोशिश करूंगा कि जल्दी से समेटूं, लेकिन मैं आपसे परिचय करा देता हूं। मुकेश शर्मा जी बीजेपी का पक्ष रखने के लिए मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया। सूरज उपाध्याय जी आम आदमी पार्टी का पक्ष रखने के लिए मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया। अविरल सिंह जी जनता Congress जोगी से हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much. Satya Prakash Singh ji Congress का पक्ष रखने के लिए मौजूद हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने लगाया, इल्जाम लगाया और उन्होंने प्रधानमंत्री की जो चिट्ठी है उसमें कहा कि छत्तीसगढ़ में सरकार बनते ही हम अगर आए वापस, यानी बीजेपी आई, तो बिचौलियों को बंद कर देंगे। पहला Congress, उसके बाद जनता, फिर बीजेपी, फिर जनता, आम आदमी पार्टी, फिर जनता, और जोगी, फिर जनता। जी, पहले Congress.
देखिए प्रतीक जी, मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा।
नहीं नहीं बोलिए।
मैं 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 सिर्फ सबूत दिखाना चाहता हूँ।
आ,
ये है, थोड़ा कैमरा वाले बोलिए, थोड़ा पास आ जाओ।
बोले बाबा, आप आपके मोबाइल में है।
ये ये देखिए, ये मोदी जी हो, अमित शाह जी हो, कैसे षड्यंत्र करते ईडी IT. जिस एक व्यक्ति के बयान पे बात कर रहे हैं, ये देखिए वो ईडी IT जिसके वो रमन सिंह जी के साथ है फोटो, रमेश बैस के साथ है फोटो, प्रेम प्रकाश पांडे के साथ है फोटो, तो ये दिखता है षड्यंत्र है। जनता
आ, ये कहते हैं कि ये षड्यंत्र है। आपकी खोपड़ी तो बड़ी जोर जोर हिल रही है। क्या नाम है आपका?
अशोक उइके।
अशोक, अशोक वीके जर्जर, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अशोक जी।
अशोक उइके।
आप सहमत नहीं है इस बात से जो वो बोल रहे हैं?
जी, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ, क्योंकि जी सहमत नहीं हूँ।
सहमत है? सहमत नहीं है? क्यों नहीं सहमत है?
जी, इस बात से इसलिए सहमत नहीं हूँ, ये दोनों राष्ट्रीय पार्टी जो है एक दूसरे के ऊपर दोषारोपण कर रही है और जनता चाहती है कि जनता को जितनी भी सुविधा मुहैया हो, शासन के द्वारा हो या राजनीतिक पार्टी के द्वारा हो, वो होना चाहिए।
आ, तो जनता जनता रेवड़ी चाहती है या फ्री वाला मामला चाहती है? मुझे तो यह भी जानना है। हाँ जी भैया जी, कहां से आना हुआ?
मैं धरसीवा से यहाँ काम,
पास में ही है? कितनी दूर?
ये पैंतीस किलोमीटर सर।
35 किलोमीटर। तो बहुत अच्छा, 35 किलोमीटर से आए हो, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और क्या काम करते हो भैया?
मैं यहीं आर पे करता हूँ सर।
अच्छा, ये क्या है, काहे का काम?
ये ऑडिट का चल रहा है सर।
अच्छा, ऑडिट का काम करते हो। तो कुछ बोलना है? हाँ तो बोलो।
मेरा भाजपा प्रवक्ता जी से एक सवाल पूछना है
भाजपा प्रवक्ता से एक सवाल है मुकेश जी से,
कि हर बार ईडी और ईबी ये सिर्फ विपक्षी नेताओं पर और जहां भी चुनाव हो रहा है वहीं पर क्यों होता है? इन्हीं नेताओं पर क्यों फोकस करता है?
जहां पे ईडी और सीबीआई से वहां ही क्यों पहुंचती है जहां पे चुनाव होता है? ये आपसे सवाल पूछा है भैया ने बीजेपी के प्रवक्ता से। नमस्ते, आगे आइए। हाँ हाँ, आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। कहां से आना हुआ?
रायपुर से ही है सर।
रायपुर। भाई देखो वहां नहीं नहीं, आपको जिसने भी वहां खड़ा किया बिल्कुल गलत किया, क्योंकि वहां तो आप पहुंच ही नहीं पाऊंगा मैं। आप इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इस तरफ आ जाइए, इस तरफ। नहीं नहीं, सवाल नहीं, मैं जो मैं जो बता रहा हूं वही करो। जिसने भी खड़ा किया आपको गलत किया, बिल्कुल गलत खड़ा किया है। जी इधर आ जाइए। जी हाँ, क्या नाम है आपका?
मंजू भंडारी।
मंजू भंडारी। मंजू जी थोड़ा चेहरा तो दिखाइए। हाँ जी, thank you so much Manju ji. और कोई सवाल है दिमाग में आपके?
आ, सर अभी नहीं है। <laughs>
सवाल नहीं है जी। मैं हाँ हाँ मैं उधर उधर से ना ना हाँ चारों से मैं आया आपके पास।
एक सवाल है सर।
पहले बीजेपी वाले सवाल दे दें, फिर मैं आपके पास आता हूं। आपने हाथ उठाया जी, नमस्ते, मैं आपके पास भी आता हूं, इधर आ जाइए जी।
देखिए, सबसे पहले तो भैया जी और उनकी पूरी टीम का छत्तीसगढ़ के राजधानी में बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। एक बार मैं चाहूंगा आप लोग भी ताली बजाएं। और ये छत्तीसगढ़ गुरतुर गोठ बोली का प्रदेश है, इसीलिए कहते हैं छत्तीसगढ़िया, छत्तीसगढ़िया। तो छत्तीसगढ़ में आपका अभिनंदन, स्वागत। और अब आता हूं आपके प्रश्न पे। यदि कहीं पे आर्थिक अपराध हुआ है तो फिर वहां कोई पार्टी, कोई दल नहीं देखा जाता। यदि केस जब्ती हुई है तो उसके पर कार्रवाई होगी, और यदि गलत नहीं है तो डरने की आवश्यकता नहीं।
अगर गलत नहीं है तो फिर डरने की जरूरत नहीं है। सलाम वालेकुम, बहुत दूर खड़े हैं, थोड़ा पास आ जाइए, नजदीक आ जाइए भाई, थोड़ा सा मिठास आएगी, इधर आइए, पास आइए। जी हाँ जी, आपने हाथ उठाया था, क्या नाम है आपका?
सोनम त्रिपाठी।
जी, कोई सवाल है आपका? क्या काम करती हैं आप?
हाँ, सर मैं अकाउंटेंट हूँ। अकाउंटेंट हूँ।
अकाउंटेंट हैं। अरे सारे आजकल तो रायपुर में सब बही खाते खुले हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा अच्छा, आप, मैं आता हूं आपके पास। जी क्या नाम है आपका?
मिथिलेश मिश्रा।
जी मिथिलेश जी, मैं आता हूं आपके पास। जी सवाल पूछिए।
सर मेरा ये सवाल है कि मतलब जितने भी सरकारी कर्मचारी रहते हैं, जो मीडियम वर्ग के लोग हैं, उस पे तो कोई भी नेता ध्यान नहीं देते हैं। जैसे उनका महंगाई भत्ता है तो वो टाइम से दिया नहीं जाता है उनको, उसके चलते एरियर में लेट हो जाता है। हमारे यहाँ पे पापा हैं, रिटायर हुए हैं अभी, अगर टाइम से उनको वेतन मतलब महंगाई भत्ता दिया जाता।
अंदर आइए। आए हाय, बाकी लोगों की तो चीजें पहुंच जाती है वक्त पे, लेकिन सरकारी कर्मचारी, अंदर आइए, आइए, बे बेहिचक, कोई देर, ये प्रोग्राम ही आप ही लोगों का है, ये प्रोग्राम ही आप लोग, अंदर आइए, अंदर आइए, यहां आ जाइए। बहुत बहुत स्वागत है। कहाँ रहती हैं? रायपुर में। जी बहुत बहुत स्वागत है। क्या सवाल है आपका?
सर मैं वही पूछना चाहती हूँ कि मतलब जो भी नेता आए, चाहे Congress का हो, बीजेपी का हो, लेकिन वो सरकारी कर्मचारियों को ध्यान क्यों नहीं देते हैं? मतलब जो मीडियम वर्ग के लोग हैं, जो मीडियम वर्ग के कर्मचारी हैं सरकारी, तो उनको मतलब समय से क्यों महंगाई भत्ता नहीं दिया जाता है? उसके चलते एरियल टाइम से नहीं मिलता है काम।
पिताजी अभी रिटायर हुए हैं।
जी सर, अगर उनको समय से वेतनमान बढ़ाया जाता तो एरियर बराबर मिलता।
बाकी लोगों की चीजें तो वक्त पर शुरू हो जाती हैं, लेकिन वो जो रिटायर हुए हैं या जिनको डीए, जिनका डीए बढ़ना है, वो वक्त पर क्यों नहीं हो पाता? ये सवाल इनका। क्या नाम है? आपने अपना नाम बताया?
त्रिपाठी, सोनम त्रिपाठी।
हाँ जी, सोनम त्रिपाठी। सवाल का जवाब मैं यहां पे रख देता हूं सवाल, हालांकि जवाब इसमें से कोई नहीं दे पाएगा। देंगे मुकेश जी? जी मुकेश जी।
देखिए, ये मध्यम वर्गीय कर्मचारियों की बात कर रहे थे। जब हमारी सरकार थी पंद्रह साल, यहाँ पे डेढ़ लाख से अधिक शिक्षा कर्मियों को नियमित किया गया था, किया गया था डेढ़ लाख से अधिक शिक्षा कर्मियों।
हाँ,
एकदम गलत, एकदम गलत। इनके समय में सिर्फ और सिर्फ घोटाले हुए, भर्ती
चूंकि ये घोटाले करते हैं, घोटाले देखते हैं, इसलिए इनको घोटाला समझ में आता है।
डीकेएस घोटाला सबसे बड़ा भर्ती घोटाला इन्होंने किया, इन्होंने नियमित किया ही नहीं, तभी तो हमको करना पड़ा ना। अगर
ये रिकॉर्ड में चले जाइए, उसके बाद बोलिए, आपको पूरी जानकारी दुरुस्त कर लीजिए, जानकारी आ जाएगी।
सोनम जी कहां जा रही हैं? वही ना निराशा आपको। मुझे, मैंने पहले ही कह दिया था आपसे निराशा होगी, क्योंकि, क्योंकि ये, हाँ जी,
पंद्रह साल तक के छत्तीसगढ़ राज्य बनने के बाद भाजपा ने राज किया, सभी लोगों को परेशान करके रखा था। अब आगे भविष्य देखो, अपने हमारी पार्टी जब आएगी तो ये सारी समस्याएं खत्म हो आम आदमी पार्टी।
कौन पार्टी? आ! सोनम जी आगे आइए दो कदम और। मैंने आपसे कहा था ना कि ये इतना उलझाएंगे, ये इतना उलझाएंगे, उलझा उलझा के इतना सुलझा देंगे कि आप मान जाएंगे कि डीए मेरे घर में आ गया है। ये इतना उलझा देंगे। वो कहते हैं मेरी सरकार बनवा दीजिए।
बनवा दीजिए, बिल्कुल सुलझा दिया जाएगा।
हैं?
जैसे पंजाब में हुआ, दिल्ली में हुआ, नोएडा में चल रहा है, कर्मचारियों को किसी की टाइप से कोई परेशानी नहीं होगी।
आ!